पंजाब में प्रचंड बहुमत से जीतने के बाद आम आदमी पार्टी के भावी मुख्यमंत्री भगवंत मान की ताजपोशी की तैयारियां जो हैं वो जोर शोर से चल रही हैं। देखिए, आप जानते हैं कि पंजाब 117 विधानसभा सीटें, जिसमें 92 सीटें आम आदमी पार्टी की झोली में आ गई हैं। भगवंत मान की ताजपोशी होनी है और इसी सिलसिले में आज भगवंत मान दिल्ली पहुंचे। पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल से उन्होंने मुलाकात की। 16 मार्च को शपथ ग्रहण की तारीख जो तय हुई है, उसी शपथ ग्रहण समारोह में आने का न्योता भी दिया है।
पंजाब में लैंडस्लाइड विक्ट्री के बाद आज पंजाब के भावी सीएम भगवंत मान दिल्ली पहुंचे। दिल्ली पहुंचकर भगवंत मान ने सीएम अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया के पैर छुए तो जवाब में सीएम और डिप्टी सीएम ने भी भगवंत मान को गले लगाकर जीत की बधाइयां दी। आपकी पंजाब जीत का रास्ता दिल्ली मॉडल और केजरीवाल परचम तले ही आसान हुआ है और अब 16 मार्च को होने वाली ताजपोशी के लिए खुद भगवंत मान न्योता देने दिल्ली पहुंचे हैं। भगवंत मान पंजाब की कमान चंडीगढ़ से संभालेंगे, लेकिन शपथ ग्रहण समारोह को खास बनाने के लिए जगह भी खास चुनी गई है।
तस्वीर अगर आपको दिखाएं तो यहाँ पर गांव में एंट्री करते ही आपको सबसे पहले भगत सिंह के नाम पर बना एक म्यूज़ियम नज़र आएगा। इस म्यूज़ियम में भगत सिंह से जुड़ी, उनके जीवन से जुड़ी तमाम चीज़ें रखी गई हैं और सामने है प्रतिमा भगत सिंह की और इसी प्रतिमा को नमन करते हुए तमाम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ये जगह इसलिए अब और ज़्यादा खास मानी जा रही है क्योंकि जो पंजाब के भावी मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान, उन्होंने ऐलान किया है कि वो अपना शपथ ग्रहण का कार्यक्रम इसी जगह पर रखेंगे।
शहीद आजम भगत सिंह के पिंड खटकड़ कला में पंजाब के नए मुख्यमंत्री की ताजपोशी होगी।
कलां जो शहीद आजम भगत सिंह का गांव है और यहाँ पर ये जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है दरअसल मेमोरियल है शहीद भगत सिंह के नाम पर और इस मेमोरियल में साल में कई बार फंक्शंस होते हैं, लेकिन इस बार यहाँ पर जो तैयारी आपको दिख रही है वो तैयारी इस बात को लेकर है कि भगवंत मान जो पंजाब के मुख्यमंत्री होने जा रहे हैं उनकी शपथ ग्रहण समारोह की तैयारी यहाँ पर की जा रही है। इस मेमोरियल के पास की तस्वीरें अभी आपको देखने में नजर आएंगी। यहाँ पर जो सुरक्षाकर्मी हैं वो पहुँच चुके हैं, तमाम अधिकारी लगातार यहाँ पर आ रहे हैं तैयारियों का जायज़ा लेने के लिए।
कल अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान ने भी जीत के बाद सबसे पहले भगत सिंह को याद कर इंकलाब के नारे बुलंद किए।
और आइए अब सीधे आपको लेकर चलते हैं। मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी जगविंदर पटियाल इस वक्त मौजूद हैं। जगविंदर, राजभवन भी नहीं और पंजाब की राजधानी भी नहीं, बल्कि शहीद आजम भगत सिंह के गांव को चुना है शपथ ग्रहण के लिए भगवंत मान ने। तैयारियां किस तरीके की की जा रही हैं वहां पर?
देखिए, तैयारियां भी है और एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि पहले पार्टियां जिस तरह से बड़े बड़ी जगहों से अपने आप को शपथ के लिए सरकार में लेके आती थी, उस तरह से नहीं होगा। इस बार एक मैसेज देने की ये भी कोशिश की गई है कि शहीदों की और भीमराव साहब अंबेडकर की फोटो जो है वो लगेगी हर सरकारी दफ्तर में, किसी चीफ मिनिस्टर की फोटो नहीं लगी होगी, ये ऐलान भी हो चुका है। तो एक बदली हुई रिवायत जो है, बेसिकली पंजाब बदलाव चाहता था। पुराने पॉलिटिशियनों से जो मुख्यमंत्री रहे हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, पूर्व डिप्टी सीएम रहे हैं, उनसे छुटकारा पाना चाहते थे। जैसा मैंडेट आया है उसके अनुरूप ही काम शुरू किया गया है कि बदलाव की जगह और बदलाव की तस्वीर नजर आनी चाहिए। इसलिए ये नयापन देने की आम आदमी पार्टी ने कोशिश की है, इसे अपना यूएसपी बनाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि पंजाब के माध्यम से केजरीवाल।
ये बड़ी बात, बिल्कुल ये बड़ी बात आप कह रहे हैं कि वो जिस बदलाव का जिक्र आम आदमी पार्टी करती रही है वो बदलाव सिर्फ बातों में ही सिमट कर ना रह जाए बल्कि लोगों को नजर भी आए। कहीं ना कहीं यही संदेश देने की कोशिश इस फैसले से कि शपथ ग्रहण जो होगा भगवंत मान का वो शहीद आजम भगत सिंह के गांव में होगा। अच्छा देखिए, पंजाब विधानसभा चुनाव में इस बार अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने इतिहास रचा है। दिल्ली की तरह झाड़ू के निशान वाली आम आदमी पार्टी ने पूरी तरीके से रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल की है पंजाब में। और पंजाब के चुनाव में झाड़ू ऐसी चली कि बड़े बड़े नेताओं को जो अनजाने चेहरे थे उन्होंने हरा दिया।
कहना कोई कांग्रेस ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰਾ ਸਕਦਾ। ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹਰਾ ਲੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰਾ ਸਕਦਾ।
जिसने पंजाब में नवजोत सिंह सिद्धू के जीत के इन दावों की हवा निकाल दी।
ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ, ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾਲੀਆਂ।
जिस उम्मीदवार ने अकाली के ताकतवर नेता विक्रम मजीठिया को मात दे दी। आपकी वो विजयी उम्मीदवार कोई कद्दावर नेता नहीं बल्कि समाज सेवा से सियासत में आई एक महिला विधायक जीवन जोत कौर हैं।
ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਦੋ ਵੱਡੇ ਹਾਥੀ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੌਟੈਸਟ ਸੀਟ ਮੰਨੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ। ਪਰ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਕਿ ਲੋਕ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਚੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਚੁੱਕੇ ਸੀ।
आम आदमी पार्टी की जीवन जोत कौर ने अमृतसर ईस्ट से सिद्धू और विक्रम मजीठिया को हराया है। जीवन जोत को 39,679 वोट मिले, सिद्धू को 32,929 वोट मिले और अकाली के विक्रम मजीठिया को 25,188 वोट। अमृतसर में जीवन जोत कौर की पहचान पैड वुमेन के तौर पर होती है। ये नाम इसलिए क्योंकि वो महिला कैदियों को पंजाब की जेलों में जाकर सैनिटरी पैड मुहैया कराती हैं, लेकिन अब नए पंजाब का अपना सपना साकार करना चाहती हैं।
पंजाब में बड़े बड़ों की हवा निकालने वालों में आपके विधायक जगदीप कंबोज भी हैं, जिन्होंने जलालाबाद से अकाली दल के सुखबीर बादल को 30,000 से ज्यादा वोटों से हराया।
ਉਹਨੂੰ ਹਰਾਇਆ ਜਿਨੇ ਇੰਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆਂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਰੀਦਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸੀ। ਐਤਕੀ ਪੈਸਾ ਵੀ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਸ਼ਰਾਬ ਵੀ ਹਾਰ ਗਈ ਤੇ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਤੇ ਬਾਪੂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੋਵੇਂ ਹਾਰ ਗਏ।
छोटे बादल जगदीप कंबोज से हारे तो बड़े बादल यानी प्रकाश सिंह बादल को आपके गुरमीत सिंह ने लंबी सीट से हरा दिया।
ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਵੋਟ ਆ ਤੇ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਖੁੱਡੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਵੋਟ ਆ। ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ, ਲੋਕ ਜੋ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਮੰਨਣਾ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ, ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਸਮਝਦਾ ਸੀ।
अब देखिए पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी, जो आज पद से इस्तीफा देने पहुंचे थे, हार स्वीकार कर रहे हैं।
ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਸਤੀਫਾ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੌਂਪ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਵੀਂ ਸਹੁੰ ਚੱਕਣ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਕੈਬਨਿਟ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਜੋ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਹੈ।
चरणजीत सिंह चन्नी 2 सीट से चुनाव लड़े थे और दोनों से हारे। भदौर सीट से तो आपके लाभ सिंह उगोके ने चन्नी का सपना तोड़ा है। लाभ सिंह भी कोई बड़े सियासी खानदान के नहीं हैं। लाभ सिंह के पिता ड्राइवर हैं, मां सफाई कर्मी हैं और खुद मोबाइल शॉप पर काम करते हैं।
साफ है, पंजाब में केजरीवाल की पार्टी ने करिश्मा किया है। अनजाने चेहरों ने बड़े बड़ों को हराया है।
पंजाब के नतीजे आए हैं, ये एक बहुत बड़ा इनकलाब है। पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इनकलाब है। बड़ी बड़ी कुर्सियां हिल गई हैं आज पंजाब के अंदर।
और पहली बार पंजाब में एक साथ 90 से ज्यादा सीट जीतने वाली आम आदमी पार्टी भांगड़ा कर रही है। पंजाब की जनता के इस फैसले पर दूसरे राज्यों की सरकारें हैरान हैं।
दरअसल धुरंधरों को हराकर पंजाब के लोगों ने बदलाव के लिए वोट दिया है और उसी बदलाव की लकीर को आगे बढ़ाते हुए जो फैसला लिया गया है आम आदमी पार्टी की तरफ से, भगवंत मान की तरफ से, कि जो शपथ ग्रहण समारोह उनका वो शहीद भगत सिंह के पैतृक गांव में होगा। जगविंदर पटियाल हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। इसके जरिए एक बड़ा संदेश देने की कोशिश जगविंदर, और साथ ही साथ जगह के साथ साथ जो मेहमानों की लिस्ट होगी उसके लिए भी क्या यही रणनीति अपनाई जा रही है आम आदमी पार्टी की तरफ से? क्या जानकारी है कुछ?
देखिए, तीन चीजें होंगी। पहली बात तो यह है कि मुझे लगता है कि 16 मार्च को सिर्फ भगवंत मान शपथ लेंगे, मंत्रिमंडल बाद में शपथ लेगा। दूसरी बात यह है कि राष्ट्रीय राजनीति में अरविंद केजरीवाल अपनी छाप छोड़ने के लिए पंजाब को इस्तेमाल करेंगे। पंजाब के रास्ते वो ये दिखाएंगे कि ये हमारा मॉडल है आम आदमी पार्टी का और ये कल को जो है मॉडल हम लोकसभा तक और पूरे देश तक पहुंचाना चाहते हैं। तो पंजाब उनके लिए एक राज्य मिल गया। तीसरी बात, इसी मॉडल के एक्सपेंशन के लिए वो मुझे लगता है उन तमाम नेताओं को, जिनमें ममता बनर्जी भी होंगी, शरद पवार साहब भी होंगे, नीतीश बाबू भी होंगे, उन तमाम लोगों को बुलाना चाहेंगे जो कि कांग्रेस या फिर BJP के साथ इत्तेफाक नहीं रखते हैं या जिनको वो थर्ड फ्रंट के तौर पर अपने साथ जोड़ने में 2029 तक, अगर 24 में ना सही तो 29 तक कामयाब हो जाएंगे। तो मुझे ये लगता है कि पंजाब से ये सब कुछ करने की कोशिश अरविंद केजरीवाल अगले कुछ दिनों में करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका जगविंदर पटियाल इस तमाम जानकारी के लिए। तो महत्वपूर्ण ये कि कहीं ना कहीं बदलाव जिसके लिए पंजाब के लोगों ने वोट दिया है वो बातों में न रह जाए बल्कि नजर भी आए, इसीलिए कदम जो उठाया जा रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ से।
ABP news आपको रखे आगे।